hello friends, swagat hai aapka mere channel में। आज मैं बनाने जा रही हूँ साग। तो ये साग बनाने के लिए मैंने ले रखा है यहाँ पे चने का साग और पालक। तो पालक, चने का साग जो है 250 ग्राम था और ये पालक भी 250 ग्राम था। दोनों बराबर मात्रा में आपको ले लेना है। और उसके बाद इसको धो के मैंने साफ़ कर लिया था। और साफ़ करने के बाद इसे मैं अब चढ़ा दूँगी पतीले पे। पतीले में डाल के इसे मैं गैस पे चढ़ा दूँगी। तो ये देखिए मैंने पतीले में डाल के इसे गैस पे चढ़ा दिया है बॉईल होने के लिए। और यहाँ पे मेरा साग बॉईल होके तैयार हो गया है। देखिए ये मेरा साग बॉईल होके तैयार हो गया है। आपको ज़्यादा बॉईल नहीं करना है, हल्का ही बॉईल करके इसे आपको रेडी कर लेना है। और रेडी करने के बाद यहाँ कुछ मसाले मैं तैयार की हूँ काट के। तो ये देखिए मैंने मसाले काट के तैयार कर लिया है। ये ले लिया है मैंने लहसुन, दो लाल मिर्च, प्याज, हल्दी और ये गरम मसाला। और उसके बाद ये ले लिया है मैंने लाल मिर्च और लहसुन और अदरक का पेस्ट। और यहाँ ले लिया है मैंने तेज़पात। और फिर यहाँ ले लिया है मैंने जीरा और ये हो गया मेरा दालचीनी। और मेथी भी ले लिया था मैंने। इसमें मेथी ज़रूर डालिएगा क्योंकि साग है तो साग में मेथी ज़रूर ही, ज़रूरी होता है। और यहाँ मैंने पेस्ट तैयार कर लिया है। और पेस्ट तैयार करने के बाद यहाँ चढ़ा दिया है मैंने पतीला और पतीले में डाला है मैंने तेल। आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं। तो यहाँ मैंने मेथी और जीरे का, जीरा जो ली थी मैं उससे डाल दूँगी इसमें। और थोड़ा सा वो होने, फ्राई होने के बाद इसमें डालूँगी दालचीनी और फिर डाल दूँगी मैं इसमें लाल मिर्च। तो ये डाल दिया है मैंने लाल मिर्च और इसके बाद मैं डालूँगी कटा हुआ लहसुन। लहसुन प्याज से पहले आपको डालना है क्योंकि लहसुन थोड़ा फ्राई हो जाता है जब भी स्वाद अच्छा आता है साग में। तो ये प्याज और लहसुन को मैं क्या तल लूँगी और थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा सुनहरे सुनहरे रंग का तो इसमें डाल दूँगी मैं हींग। हींग ज़रूर डालिएगा क्योंकि साग में हींग ज़रूरी होता है, तो इसलिए मैंने हींग डाल लिया है। और ये मसाले में सारे मसाले डाल के इसको भून रही हूँ अच्छी तरह से। 10 से 5 मिनट तक आपको भूनना है इसे अच्छी तरह से, हल्के आंच पे आपको भून लेना है। फिर ये डालूँगी मैं पिसा हुआ साग जो मैंने उसमें मिक्सी जार में पीसा था और इसमें ऐड कर दूँगी मैं नमक। नमक आप स्वाद अनुसार ही डालिएगा क्योंकि साग में थोड़ा नमक हल्का ही डालते हैं, ज़्यादा डाल देंगे तो फिर इस ज़्यादा लगने लगता है। तो इससे अच्छी तरह से पंद्रह से बीस मिनट तक आपको हल्के आंच पे पकाना है साग को। और ये साग चावल और रोटी के साथ, किसी भी चीज़ के साथ आप इसको सर्व कर सकते हैं, बहुत पसंद और टेस्टी लगता है। तो एक बार ये उत्तराखंड का साग ज़रूर ट्राई करके देखिएगा आप। तो इसको अब हम पका रहे हैं, हल्के आंच ही रखना है आपको, आंच ज़्यादा तेज़ नहीं करना है और इसको बराबर चलाते रहना है। इसमें मैं थोड़ा सा ऐड करूँगी, ये चावल पीस के रखा था मैंने, तो चावल ज़रूर डालिएगा, इससे इसका कलर बहुत सुंदर बन के आता है। देखिए इसका कलर कितना प्यारा लग रहा है। तो आपको इसी तरह से करना है, एक बार बना के ज़रूर देखिएगा, बहुत टेस्टी लगता है। यहाँ तो उत्तराखंड में लोग इसको हंडी में, मिट्टी के बर्तन में भी बनाते हैं।
तो मिट्टी के बर्तन आज कल वो नहीं हो रहे हैं तो मैं इसमें ही बना के आपको दिखाई। तो I hope video आपको अच्छी लगी होगी। तो अच्छी लगी होगी तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी।